गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स तोडे वी आर गोईंग टू लर्न अबाउट नेटवर्क टोपोलोजी अभी तक हमने जो देखा नेटवर्क आर्किटेक्ट्चर डिफरेंट टाइप अब हम देखेंगे कि कैसे एक्चुली क्लाइंट और सर्वर एक दूसरे के साथ कने नेटवर्क टोपोलोजी रिफर्स तो बेजिक जियोमेट्रिक लेएउट एकोडिंग टू वीच दसर्वर एंड क्लाइंट्स आर कनेक्टेड वाय चैनल कैसे एक दूसरे के साथ कनेक्ट होते हैं सर्वर और क्लाइंट वह हम सीखेंगे नेटवर्क टोपोलोजी में तो कन करनेक्ट होने के लिए जो मीडियम है जो चैनल है वह अलग-अलग टाइप के होंगे थ्री मोस्ट कोमन नेटवर्क टोपोलोजी आर बस रिंग एंड श्टर ये तीन जो नेटवर्क टोपोलोजी है उसका यूज होता है क्लाइट और सरवर को कनेक्ट करने के लिए जो है टोपोलोजी, रिंग टोपोलोजी एंड स्टार टोपोलोजी यह तीन अलग-अलग टाइप की टोपोलोजी से देटा को एक्सेस करने मिलेगा वो अलग-अलग टोपोलोजी अलग तरीके से डिफाइन करते हैं, डिफरेंट टोपोलोजी प्रोवाइट इफरेंट लेवल ओफ एक्सेस तु दे ख्लाइन थूदे चैनल, तक कम्प्यूटर ओन दे नेट्वर्क नीड टोपोलोजी अरेंज एकोर्डिंग तो आ स्पेसिफिक टोपोलोजी तो प्रोवाइट स्पेसिफि स्पेसि को भी हमें नेट्वरक के ऊपर उस तरीके से अरेंज करना बहुत टोपोलोजी में जो स्ट्रक्चर हो गा नेट्वर्क का वो अलग होगा, तो अनिक以上 वित्त ताइप ओन टाइब की टोपोलोजी The very first type of topology is bus topology Bus topology is most commonly used in local area network that is called lanes Wherein the server, clients and shared resources are directly connected to a single common channel जहाँ पर एक ही channel यानि कि एक ही medium से सारे clients और server को connect किया गया है ऐसे topology को हम बोलेंगे bus topology This common channel is called the bus अब ये जो single channel हम यूज़ करना है Client के लिए, server के लिए, connectivity के लिए तो उस single channel को ही bus बोला जाता है इसलिए ऐसे जो network topology है उसको नाम दिया गया है bus topology Repeat कर रहा हूं है bus topology is most commonly used in local area networks wherein the server clients and shared resources are all directly connected to a single common channel एक single common channel से server client और other resources जो है वो connect जहां होते हैं ऐसे channel को बोला जाता है bus और ऐसे topology को बोला जाता है bus topology तो अब यह channel काम कैसे करे ही the channel run through the network from one end to another आप image में देख पा रहे हो कि एक single channel है जिसमें left hand side पे एक terminator है और right side side पे भी एक terminator है तो यह channel को इस तरीके से run करते है एक end से दूसरे end तक एक straight line में तो common channel है is terminator at each end दोनों ही end पे आपको terminator मिलेंगे only one computer can transmit over the network at a time for example हमारे पास पांच computer छे computer या पांच computer है अब इस first topology में अगर कोई एक computer यानि की client network के through data transfer कर रहा है तो दूसरे जो पांच computer है उनको wait करना पड़ेगा until की जब तक वो computer यानि की first computer जो है जो network में data transfer कर रहा है उसका transfer complete ना हो जाए तब तक दूसरे computer को wait करना पड़ेगा तो यह हो गया उसका एक disadvantage यानि the common channel has a terminator at each end only one computer can transmit over the network at a time एक time पे सीफ एकी computer network पे data को transfer कर सकता है बस topology के जो उसका disadvantage है बस topology के बाद अब second type जो है topology का वो है ring topology आप screen पे देख पा रहे हो जहां पे right in side पे इमेड़ी है जिसमें एक ring जैसा एक layout बना है जिससे computer एक दूसरे के साथ कोई भी एक side से connect है तो ring topology में क्या होता है वो देखेंगे हम in the ring topology all the computers are connected in a large close loop एक लूप जैसा circuit create होता है जब हम ring topology में computers को arrange करते है जब हम ring topology का use करते है network में so that each computer is linked to two adjacent computer on either side कोई भी दो computer के साथ आपका computer network में connect होगा ring topology में in this topology the message send by sender is received by every client for example चार computer आपके screen पर अभी दिख रहा है ring topology में तो एक computer ने computer number one हम नाम दे देते हैं computer number one computer number two computer number three computer number four तो यह चार अलग-अलग address हम बोल सकते है number one number two number three and number four तो number one ने number four के लिए कुछ data transfer किया तो वो directly number four के पास नहीं जाएगा number one से travel करेगा number two पे number two से travel करेगा number three पे और number three से travel करेगा number four पे अब यह क्यों हुआ तो ring topology में the message sent by sender is received by every client हरे client को वो message मिलेगा यानि कि आपने जो data transfer किया है वो हरे client के पास जाएगा लेकिन but the message is read only by the receiver to which it was address data receive होगा लेकिन उसे वो read नहीं कर पाएंगे उसके through जिस address पे हम data transfer करना चाहते हैं वहाँ पे आपका message या data पहुचेगा वही client आपके message को read कर पाएगा जिसका address आपने network पे दिया है जैसे कि computer number one यानि number one computer यानि कि process नहीं कर पाएगे सिफ वही कर पाएगा जिसका address हमने send किया तो यह है रिंग टोपोलोजी अब next जो टोपोलोजी है वह स्टार टोपोलोजी इन स्टार टोपोलोजी all the clients are individually connected to a centrally located server via direct channel अभी तक जो टोपोलोजी दो हमने देखी जिसमें बस टोपोलोजी रिंग टोपोलोजी बस टोपोलोजी में क्या था कि एक channel पे सारे computer connected यानि कि जितने भी computers हम आपके network में है वह सारे एक single channel के साथ connect है यह होगी बस बस टोपोलोजी की बात फिर हमने देखा रिंग टोपोलोजी उसमें क्या हो रहा था कि एक computer दो अलग-अलग computer के साथ connect है जो आपका जो data है वह वह हरे computer से travel करने के बाद आप तक पहुंचता है लेकिन स्टार टोपोलोजी में क्या है एक centralized server के साथ individually सारे computer connect है आप यहां screen पे भी देख सक रहे हो कि एक server computer है जो workstation 1 workstation 2 workstation 3 workstation 4 यह चार अलग-अलग computer के साथ connect है और उसी के साथ एक printer को भी connect किया गया यहां कि server computer सारे client की जितनी भी request होगी उसे accept करेगा उस request को process करने के बाद उसे respond करेगा तो यहां पे server जो है वो main device है star topology इस topology was commonly used with the mainframe computers the entire communication over the network take place through the central server यहां पे कोई भी channel नहीं है लेकिन server के साथ सारे computer को connect किया गया है इसलिए हम इसे बोलेंगे star topology आप देख सकते हैं कि जो graphical view यानि कि layout जो बन रहा है वो star के shape का बन रहा है उपर ring में जो हमने देखा एक circle create हो रहा है यानि कि एक ring create हो रही इसलिए उसे ring topology बोला गया और bus topology में हमने देखा एक single channel यानि कि एक straight line एक straight network जो establish हो रहा है जो channel का use करके इसलिए उसे हम बोलेंगे bus topology अब star topology में क्या disadvantage हो सकता है अगर आपका server काम करना बंद कर देगा तो आप नेटवर्क पे जितने भी computer है वो सारे disconnect हो जाएंगे तो यह disadvantage है star topology तो आज आपने सिखा what is network topology और उसके तीन टाइप next session में हम देखेंगे different network devices and about internet